हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में हम करेंगे class seventh chapter number two operations on rational number worksheet one में question number five. Question number five में देखो क्या दिया गया है हमें। सिंप्लीफाई, फर्स्ट पार्ट है minus three by ten plus twelve divided by minus ten plus fourteen by ten. अब आप इसमें ये देखो तीन रैशनल नंबर हैं, minus three by ten, twelve by minus ten और फोर्टीन बाई टेन। उनको क्या किया है, प्लस किया है, मतलब ऐड किया है। तो मुझे तीन रैशनल नंबर ऐड करने हैं। आपकी बुक में जो दिया गया है उसमें कुछ ऐसे ग्रुपिंग करके ब्रैकेट लगवा के किया गया है, ठीक है। लेकिन मैं तो आपको सिंपल एक ही स्टेप में सारा क्वेश्चन करा दूंगी, क्योंकि बार बार एलसीएम लेने से बच्चों को थोड़े से दिक्कत होती है। तो ये एक ही स्टेप में भी कर सकते हैं, हमें तो आंसर फाइंड करना है। तो देखो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले तो इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख दो, मतलब अगर कहीं माइनस नीचे लिखा है तो उसको ऊपर लिखो पहले। Minus three by ten plus minus नीचे लिखा हो तो उसको ऊपर लिखा, minus twelve by ten plus fourteen by ten, ठीक है। अब आपको ये लग रहा होगा कि मैम यहाँ पर ट्वेल्व और टेन कैंसिल हो रहे हैं, टू से कैंसिल कर लो, फोर्टीन और टेन टू से कैंसिल हो रहे हैं तो उनको कैंसिल कर लो। लेकिन अभी आप यहाँ से देखो, आपको तीनों नंबर को ऐड करना है, है ना। मैंने आपको सिखाया था कि अगर डिनोमिनेटर सेम है, अगर डिनोमिनेटर सेम है तो ऊपर वालों को ऐसे ही ऐड कर देते हैं। तो हम यहाँ पर कैंसिल नहीं कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि नीचे डिनोमिनेटर पहले से ही सेम है। अगर डिनोमिनेटर सेम है तो वो वो क्वेश्चन सबसे ईजी माने जाते हैं, ठीक है। हमें कुछ नहीं करना है। अगर कॉमन डिनोमिनेटर कितना आ गया इनका, सब में टेन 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 है, तो यहाँ पर क्या लिख देंगे, टेन। अब नीचे वालों को नहीं देखना, ठीक है। सिंपल जो ऊपर लिखा है सिर्फ उसको एज it is लिख दो। यही सिखाया था ना मैंने आपको, पहले भी बताया था जब हम दो नंबर को, दो रैशनल नंबर को ऐड कर रहे थे कि अगर डिनोमिनेटर सेम है तो आपको बस कॉमन डिनोमिनेटर को एक बार लिख दो और न्यूमिरेटर्स जो भी लिखे गए हैं माइनस थ्री, माइनस ट्वेल्व और फोर्टीन, उनको ऐड कर दो। तो यहाँ से कितना है, माइनस थ्री है, एक बार प्लस का सिंबल है, एक बार माइनस का, प्लस माइनस माइनस ट्वेल्व आ जाएगा और यहाँ से प्लस फोर्टीन, ठीक है। इजी हुआ ना, मतलब कोई वो नहीं देखना पड़ा कि टेन के टेबल में टेन कहाँ आता है, कुछ नहीं देखना पड़ा। अगर नीचे वाला डिनोमिनेटर सेम है तो कॉमन डिनोमिनेटर को एक बार लिख दो और एक ही बार लिखा जाएगा। ऐसा मत करना कि ten plus ten plus ten thirty, नहीं, सिर्फ एक बार, मतलब कहने का मतलब तो वही है, एलसीएम लिया है, टेन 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 का एलसीएम टेन ही आएगा। अब नीचे वाले सेम है ना सब में, तो ऊपर वाले भी सेम, वही मेथड लगा है, ठीक है। अब यहाँ से देखो, अब आपको क्या करना है, ये जो तीन नंबर लिखे गए हैं माइनस थ्री, माइनस ट्वेल्व और प्लस फोर्टीन, इनको सोल्व करना है, ठीक है। ये तो आपने वहाँ पे भी सीखा था जब मैं आपको क्लास सिक्स में जब मैंने आपको इंटीजर चैप्टर पढ़ाया था, तो ये तो तीन इंटीजर ही तो हैं, माइनस थ्री और माइनस ट्वेल्व है और प्लस फोर्टीन है, बस इन्हीं को तो ऐड सब्ट्रैक्ट वगैरह करना है ना। तो हम क्या करते हैं, देखो मैं बताती हूँ आपको। अब आप ऐसा करो, या तो आप आ, कोई भी दो को सोल्व कर लो पहले, या तो पीछे वाले दो को सोल्व कर लो या पहले वाले, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी सोल्व कर लो। तो मैं ऐसा करती हूँ, माइनस थ्री और माइनस ट्वेल्व, चाहो तो ब्रैकेट लगा लो, ठीक है। माइनस थ्री और माइनस ट्वेल्व को मैं सोल्व करती हूँ पहले, तो यहाँ से देखो क्या आएगा, सेम साइन है तो ऐड करेंगे, ट्वेल्व और थ्री ऐड होगा तो फिफ्टीन आएगा, ट्वेल्व बड़ा उसका सिंबल माइनस है तो माइनस आएगा, और यहाँ से आएगा प्लस फोर्टीन डिवाइडेड बाई टेन, ठीक है। नीचे कितना आ जाएगा टेन। अब डिफरेंट साइन है तो इनको क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट। फिफ्टीन में से फोर्टीन सब्ट्रैक्ट होगा वन, फिफ्टीन बड़ा उसका सिंबल माइनस है तो माइनस, तो हमारा आंसर आ जाएगा minus one by ten. Next है सेकंड पार्ट। मैं आपको सिंपल एक ही स्टेप में कराऊंगी क्योंकि इससे कोई वो ब्रैकेट लगा के ग्रुपिंग करना थोड़ा सा लंबा हो जाता है क्वेश्चन, इससे थोड़ा छोटा रहता है। अब यहाँ से देखो एट के अपॉन में कुछ नहीं था तो मैंने वन लगा दिया। अब वहाँ तो देखो पहले वाले क्वेश्चन में तो कॉमन डिनोमिनेटर था, इजीली क्वेश्चन हो गया था। अब यहाँ टेन थर्टीन मुझे इनका एलसीएम फाइंड करना पड़ेगा यहाँ, तो मैं यहाँ इनका एलसीएम फाइंड कर, वन का तो कुछ है ही नहीं तो इसको तो छोड़ो, तो सिर्फ टेन और थर्टीन का ही देखो। दोनों ही नंबर ऐसे हैं जो किसी भी एक सिंगल टेबल में नहीं आते हैं, तो एलसीएम कितना बन जाएगा दोनों के, चाहो तो एक बार टेन से कर दो, लिखना है लिखो, अदरवाइज ये तो आपको वैसे ही पता है। टेन और थर्टीन को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा वन थर्टी, इक्वल यहाँ लगाओ नीचे लिखो वन थर्टी। अब आप ये देखो वैसे ही क्वेश्चन करना है, टेन की टेबल में वन थर्टी कहाँ आता होगा, या तो ये बताओ, या फिर आप ये बताओ कि अगर आप नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड करते हो तो कितना आता है। वन थर्टी को टेन से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, वन थर्टी को टेन से डिवाइड करोगे जीरो से जीरो कैंसिल, थर्टीन, तो ऊपर वाले नंबर को थर्टीन से क्या करेंगे मल्टीप्लाई। थर्टीन की टेबल में वन थर्टी कहाँ पर आता है, थर्टीन की टेबल में वन थर्टी कहाँ पर आता है, टेन पर, तो ऊपर वाले नंबर को टेन से करेंगे, ठीक है। अब यहाँ देखो, अब वन की टेबल में वन थर्टी कहाँ पर आता होगा, अब वन की टेबल छोड़ो, आप ये बताओ अगर वन थर्टी को वन से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, वन थर्टी को वन से डिवाइड करोगे तो नीचे वन हो तो क्या डिवाइड करेगा, वन थर्टी आ जाएगा, तो ऊपर वाले नंबर को वन थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे। माइनस थर्टीन और फाइव को मल्टीप्लाई करो, थर्टीन फाइव ज़ार सिक्सटी फाइव प्लस सिक्स की टेन से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी प्लस जीरो ऐसे ही लिखो, जब मल्टीप्लाई करना हो जीरो को ऐसे ही लिख देते हैं, थर्टीन को एट से मल्टीप्लाई करो वन जीरो फोर, वन थर्टी। पहले हम दो नंबर को सोल्व कर लेते हैं, इन दो नंबर को, ठीक है। अब यहाँ से देखो सिक्सटी फाइव और सिक्सटी अलग अलग साइन है तो सब्ट्रैक्ट करेंगे, सिक्सटी फाइव में से सिक्सटी सब्ट्रैक्ट हुआ <clears throat> तो आएगा फाइव, सिक्सटी फाइव बड़ा उसका सिंबल माइनस है तो माइनस, यहाँ से आ जाएंगे plus one zero four zero, sorry एक मिनट, वन थर्टी। अब यहाँ पर सिंबल अलग अलग है, एक प्लस का एक माइनस का तो माइनस होगा। वन थाउजेंड फोर्टी में से फाइव माइनस करोगे तो कितना आएगा फोर्टी, देखो वन थाउजेंड के तो कुछ टच करने की जरूरत नहीं, फोर्टी में से फाइव माइनस कर दो तो थर्टी फाइव बचेंगे, मतलब वन जीरो थ्री फाइव। आप चाहो तो अलग लिख के कर लेना, ये नंबर बड़ा है तो इस प्लस का सिंबल आएगा, ठीक है। अब आप ये देखो, आपने डिविजिबिलिटी रूल सीखे थे सिक्स क्लास में, ये तो दोनों कैंसिल हो रहे हैं। अगर किसी नंबर के पीछे जीरो और फाइव आ रहे हैं तो वो दोनों फाइव से कैंसिल हो जाते हैं, तो कैंसिल करते हैं इनको फाइव से, फाइव फाइव से कैंसिल करेंगे तो थर्टीन को कैंसिल करेंगे, मैं नीचे लिख के करती हूँ, ठीक है, क्योंकि आपको वो भी लिखना है। मैं नीचे लिख के कैंसिल करती हूँ। Five two ज़ार ten, five six ज़ार thirty, five to ज़ार टेन, लेकिन ये फाइव थ्री से करते हैं तो छोटा रह जाता है तो ज़ीरो आएगी। फाइव सेवन ज़ार थर्टी फाइव, यहाँ लिख के दिखाती हूँ। वन ज़ीरो थ्री फाइव को जब फाइव से किया, फाइव टू ज़ार टेन ये तो हो गया, थ्री नीचे लेके आई, फाइव ये थ्री तो फाइव से छोटा है तो डिवाइड नहीं हो रहा तो ज़ीरो आएगी। दो प्लेसेस इकट्ठे, दो हम, दो नंबर हम इकट्ठे लेके आए हैं, फाइव सेवन ज़ार थर्टी फाइव। ये ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बहुत बार आता है और बच्चे यहाँ ट्वेंटी सेवन लिख देते हैं। ठीक है, तो यहाँ आ रहा है two hundred seven divided by twenty six, तो आपका आंसर आ जाएगा two hundred seven divided by twenty six answer. Third part, minus five divided by ten plus nine divided by seven plus three divided by twenty and plus minus eleven divided by fourteen. यहाँ से देखो हमारे पास अगर नीचे कहीं माइनस देखो नहीं लिखा हुआ है, नहीं है ना नीचे कहीं पर भी माइनस, चाहो तो अगर कैंसिल करना चाहते हो तो कैंसिल कर लो, ये कैंसिल हो रहा है देखो, ये कैंसिल होके फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, तो ये बन जाएगा minus one by two plus nine divided by seven, यहाँ से प्लस ये कैंसिल नहीं, जो कैंसिल नहीं हो रहे उनको एज it is लिख लो। ठीक है, अब आप देखो जो नीचे वाले नंबर है हमें इनका एलसीएम फाइंड करना है, टू सेवन ट्वेंटी और फोर्टीन। ग्रुपिंग वाला मेथड करना है, ग्रुपिंग वाला कर लेना जो बुक में दिया हुआ है, इससे थोड़ा सा जल्दी हो जाता है क्वेश्चन, तो इस वजह से इकट्ठा एक ही स्टेप में करवा रही हूँ। टू से कैंसिल करते हैं, टू वन ज़ार टू, टू की टेबल में सेवन नहीं आता है, टू की टेबल में ट्वेंटी टेन पर आता है, टू की टेबल में फोर्टीन सेवन पर आता है। ठीक है, ये दोनों सेवन से हो जाएंगे, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा seven, ten as it is. अब टेन से कर दो तो एलसीएम आ जाएगा two multiply seven multiply ten, two seven ज़ार फोर्टीन और एक ज़ीरो पीछे। ठीक है, तो यहाँ से हमारे पास आया है एलसीएम आया वन फोर्टी। अब आपको देखना है नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, इसको ध्यान से करना, यही मेन स्टेप होता है। नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड करेंगे तो कितना है, देखो अब डायरेक्ट भी पता है कि सेवेंटी ही आएगा। वन फोर्टी को टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा सेवेंटी, तो ऊपर वाले नंबर को किससे मल्टीप्लाई करेंगे सेवेंटी से। ठीक है, ऐसे ही नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड करेंगे, मैं करके बता देती हूँ अगर ऐसे डाउट है तो। वन फोर्टी को नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड करना है, वन फोर्टी को सेवन से डिवाइड करेंगे तो सेवन टू ज़ार फोर्टीन, ट्वेंटी आया है, तो ऊपर वाले नंबर को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे। अब यहाँ से देखो वन फोर्टी को ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे, वन फोर्टी को ट्वेंटी से, जीरो से zero cancel, two seven ज़ार फोर्टीन, तो ऊपर वाले नंबर को सेवन से करेंगे। फोर्टीन की टेबल में वन फोर्टी टेन पर आता है, तो ऊपर वाले नंबर को किससे करेंगे टेन से। ठीक है, अब मल्टीप्लाई करके लिखो, माइनस सेवेंटी को वन से मल्टीप्लाई किया सेवेंटी, प्लस ट्वेंटी को नाइन से किया तो one eighty, plus three seven ज़ार twenty one, plus minus minus one ten की टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन टेन।
अपॉन में है मेरे पास वन फोर्टी। अब आपको देखो क्या करना है, अब जब चार नंबर हो, ठीक है, जब चार नंबर हो तो ग्रुपिंग बना लो, पहले दो को सोल्व कर लो, बाद वाले दो को सोल्व कर लो, वो मर्जी है आपकी, आप कैसे करना चाहो, इससे कोई इफेक्ट नहीं डलता, आंसर तो सेम ही आता है, ठीक है। वैसे हम करते ही हैं कि माइनस माइनस वालों को ऐड करके अलग से लिख लो, प्लस प्लस वालों को ऐड करके अलग से लिखो, या फिर बिल्कुल सीधा करो, ज़्यादा सोचो मत, पहले दो को सोल्व कर लो, बीच में प्लस है प्लस को लिखा रहने दो, बाद वाले दो को सोल्व कर लो, ठीक है। तो अब यहाँ से देखो डिफरेंट साइन है, अब डिफरेंट साइन है तो क्या होंगे, सब्ट्रैक्ट। वन एट्टी में से सेवेंटी सब्ट्रैक्ट होगा तो कितना आ जाएगा, वन टेन, वन एट्टी बड़ा उसका सिंबल प्लस है तो प्लस, ठीक है। यहाँ से इसका आंसर ब्रैकेट में ही लिखूंगी, प्लस इसका आंसर निकालूंगी पहले, डिफरेंट साइन है तो सब्ट्रैक्ट होगा, वन टेन में से ट्वेंटी वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा, वन टेन में से ट्वेंटी वन, ठीक है, इतना ही आएगा ना, एटी नाइन। वन टेन बड़ा है उसका सिंबल माइनस है तो माइनस। अब यहाँ से मेरे पास है one ten plus minus minus eighty nine and divided by one forty. अब यहाँ से देखो, अब फिर हमारे पास वही होगा, डिफरेंट साइन है ना दोनों के, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन हंड्रेड वन हंड्रेड टेन में से अब की बार आपको सब्ट्रैक्ट करना है एटी नाइन, तो ये आएगा हमारा ट्वेंटी वन। वन टेन बड़ा उसका सिंबल प्लस है तो प्लस। अब ये देखिए तो सेवन के टेबल में तो दोनों कैंसिल हो रहे हैं, सेवन थ्री ज़ार twenty one, seven to ज़ार फोर्टीन एंड जीरो, तो आंसर आ जाएगा three divided by twenty. Next है fourth part, five divided by thirty six plus minus seven by eight plus six by minus seventy two plus minus three by minus twelve. अब हमें क्या करना है, <clears throat> अगर पहले तो देखो स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लो, अगर आप लिख मतलब माइनस वगैरह ये दिक्कत ना करें तो स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखो। फाइव बाई थर्टी सिक्स तो ठीक है स्टैंडर्ड फॉर्म में ही है, प्लस ये भी स्टैंडर्ड फॉर्म में ही है माइनस सेवन बाई एट है ना, ये यहाँ पे स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। एक तो देखो यहाँ माइनस नीचे लगा लिखा हुआ था उसको ऊपर लिखा है, ठीक है, और सिक्स और सेवेंटी टू तो कैंसिल हो जाते हैं, है ना, सिक्स और सेवेंटी टू तो कैंसिल हो रहे हैं तो इनको कैंसिल ही कर लो। सिक्स वन ज़ार सिक्स, सिक्स वन ज़ार सिक्स, सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व, तो यहाँ से आ रहा है वन डिवाइडेड बाई ट्वेल्व। यहाँ से देखो प्लस तो ठीक है, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, तो वन बाई फोर। जितना कैंसिल कर लो उतना क्वेश्चन ईजी हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो नीचे वाले नंबर हैं उनका क्या निकालेंगे, एलसीएम। मुझे पता है थर्टी सिक्स ही आएगा, क्यों? क्योंकि जब मैं थर्टी सिक्स की टेबल पढ़ती हूँ, थर्टी सिक्स वन ज़ा थर्टी सिक्स, क्या ये नंबर और जो छोटे हैं उनकी टेबल में आता है? फोर की टेबल में थर्टी सिक्स आता है, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व की टेबल में थर्टी सिक्स आता है, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, ओ सॉरी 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 एट की टेबल में नहीं आता तो निका, करना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा, सेवेंटी टू आ जाएगा, ये नहीं आ रहा तो अगला नंबर आ जाएगा, ठीक है, सेवन, चलो हम निकाल लेते हैं।
थर्टी सिक्स है, एट है, ट्वेल्व है और फोर है। एलसीएम निकालो, टू से करो, टू से करेंगे तो यहाँ eighteen, two four ज़ार एट, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू टू ज़ार फोर। अगेन टू से टू नाइन ज़ार एटीन, टू टू ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार सिक्स, टू वन ज़ार टू। टू से करेंगे नाइन ऐसे it is रह गया, टू वन ज़ार टू, थ्री ऐसे ही रह गया। अब थ्री से करेंगे, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री वन ज़ार थ्री, अगेन फिर थ्री से वन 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 वन, तो एलसीएम आ जाएगा। इनको मल्टीप्लाई करो, two multiply two multiply two and three multiply three, तो कितना होगा, टू टू ज़ार फोर, फोर थ्री ज़ार जाओ, टू टू ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर थ्री ज़ार सेवेंटी टू। या फिर ऐसा कर लो, टू टू ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, यहाँ से तो एट मिला है, यहाँ से थ्री थ्री ज़ार नाइन, तो एट और नाइन, एट नाइन ज़ार सेवेंटी टू। ठीक है, यहाँ से वैसे भी सेवेंटी टू हम पहले ही निकाल चुके थे। अब आप यहाँ से देखो थर्टी सिक्स की टेबल में सेवेंटी टू कहाँ आता होगा, हमें पता है थर्टी सिक्स को जब टू से थर्टी सिक्स टू ज़ार सेवेंटी टू होते हैं, तो इसको टू से करेंगे। एट की टेबल में सेवेंटी टू कहाँ आता है, एट नाइन ज़ार। ट्वेल्व की टेबल में सेवेंटी टू कहाँ आता है, सिक्स पे। अब फोर की टेबल में सेवेंटी टू ऐसे नहीं पता कहाँ पर आता है ना, तो हम नीचे वाले नंबर को, अगर नंबर थोड़ा सा बड़ा हो जाता है ना कि अगर आप आपकी टेबल से बाहर निकल रहा है तब डिवाइड कर लिया करो। सेवेंटी टू को फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, सेवेंटी टू को डिवाइड करेंगे फोर से, फोर वन ज़ार फोर, यहाँ से थ्री रह जाएगा, four eight are thirty two, eighteen से। अब इसको सोल्व करो, फाइव टू ज़ार ten plus minus minus seven nine ज़ार sixty three plus minus minus one six ज़ार सिक्स प्लस वन को एटीन से करेंगे एटीन। ठीक है, यहाँ पर कोई सिंबल नहीं है तो प्लस आ जाएगा, अपॉन में सेवेंटी टू है। अब आप यहाँ से देखो, अब आपको सोल्व करना है, कोई दो दो नंबर लेके सोल्व करने हैं। ठीक है, <clears throat> या तो देखो कई बच्चे ऐसे करते हैं, मैं आपको वो भी बता देती हूँ, वो ऐसे करते हैं कि पहले दो नंबर को सोल्व करो, जो आंसर आ जाएगा उसमें थर्ड, चलो हम ऐसे ही कर लेते हैं। मैं अभी पहले सिर्फ इन दो नंबर को सोल्व कर रही हूँ, ठीक है, सिर्फ इन दो नंबर को सोल्व कर रही हूँ। प्लस टेन और माइनस सिक्सटी थ्री सिंबल अलग अलग है तो हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। सिक्सटी थ्री में से टेन माइनस करेंगे तो कितना आएगा, फिफ्टी थ्री, तो सिक्सटी थ्री बढ़ा तो उसका सिंबल माइनस है तो माइनस, आगे वाला सारा एज it is लिखा। ठीक है, दो हम दो, जो भी स्टार्टिंग के दो हैं उनको सोल्व करते जा रहे हैं। अब नेक्स्ट है फिफ्टी थ्री और माइनस सिक्स, दोनों का सेम साइन है, सेम साइन है तो क्या करेंगे, ऐड। फिफ्टी थ्री में सिक्स ऐड कर दो तो कितना हो जाएगा, फिफ्टी नाइन। ठीक है, फिफ्टी थ्री में सिक्स ऐड किया तो फिफ्टी नाइन, फिफ्टी थ्री बढ़ा उसका सिंबल माइनस है तो माइनस, और यहाँ से प्लस एटीन। मैक्सिमम बच्चे वैसे यही करते हैं कि उन्हें ये लगता है ग्रुप बनाने से अच्छा पहले दो का आंसर निकालो, फिर उसका तीसरे के साथ आंसर निकालो, फिर उस जो आंसर आ जाएगा उसका फोर्थ नंबर के साथ, वो भी ठीक है, आंसर तो सेम ही आना है।
ठीक है। अब यहाँ से देखो, यहाँ पर डिफरेंट साइन है तो डिफरेंट साइन है तो सब्ट्रैक्ट करेंगे। फिफ्टी नाइन में से आपको एटीन सब्ट्रैक्ट करना है तो ये आ जाएगा फोर्टी वन, फिफ्टी नाइन बड़ा उसका सिंबल माइनस है तो माइनस, आपका आंसर आ जाएगा minus forty one divided by seventy two. यहाँ से अगर ग्रुपिंग बनानी है, देखो मैं आपको यहाँ थोड़ा नोट डाल के लिख के बता रही हूँ थोड़ा सा, मतलब अगर किसी बच्चे को ग्रुपिंग वाला मतलब ये थोड़ा सा मैं बता देती हूँ जिससे टाइम थोड़ा बच जाएगा। अपॉन में था सेवेंटी टू, ऊपर था plus ten, minus sixty three, minus six और प्लस एटीन। अब मैं आपको ये कहती हूँ कि आप ऐसा करो कि जिनके आगे प्लस लिखा हुआ है उन नंबर को सबसे पहले आगे लिख लो, ठीक है। जिन नंबर के आगे प्लस लिखा हुआ उनको आगे लिख लो, मतलब प्लस टेन आगे लिख लो, प्लस एटीन यहाँ लिख लो, जिनके आगे माइनस है उनको पीछे लिख लो, ठीक है। ये हो गया। अब आप ऐसा करो, पहले इन दोनों को सोल्व कर लो, पहले वाले दो सेम साइन है तो ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी एट बन जाएगा यहाँ से, एटीन बढ़ा है तो मतलब ऐसा करो प्लस वालों को प्लस करके अलग से लिख दो, ठीक है। ये दोनों प्लस के थे उनको अलग से सोल्व करके यहाँ लिख दिया, ये दोनों माइनस के हैं, सेम साइन है वैसे इनका भी सेम साइन है, जब इनको सोल्व करोगे तो कितना आएगा सिक्सटी थ्री और सिक्स कितने हो जाएंगे सिक्सटी नाइन, सिक्सटी थ्री बड़ा उसका सिंबल माइनस है तो माइनस। अब यहाँ से देखो, यहाँ मैंने ग्रुपिंग कर दिया, इन इनको सोल्व कर दिया और बाद वालों को सोल्व कर दिया, ठीक है। सिक्सटी नाइन में से ट्वेंटी एट सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना हो जाए, हो जाएगा फोर्टी वन माइनस के, क्योंकि सिक्सटी नाइन बढ़ा है तो माइनस। जो भी आपको इनमें से जो भी अच्छा लग रहा हो वह कर लेना। यहाँ पर हमने पहले दो को सोल्व किया, फिर उसका थर्ड के साथ और फिर फोर्थ के साथ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। Thank you so much.